नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? दोस्तों, आज बात करेंगे हम राजस्थान यूनिवर्सिटी के BA 2nd Year के इंग्लिश लिटरेचर के सिलेबस के बारे में, जो 2024 में आने वाले 3-4 महीने बाद जो एग्ज़ाम लगेगी, चाहे वो रेगुलर हो चाहे वो नॉन कॉलेज हो, दोनों के लिए सेम सिलेबस है, कोई डिफरेंस नहीं है। और आप बिल्कुल अपनी प्रिपरेशन तैयार रखें, जो भी सिलेबस है उसको कवर करें और अच्छे से सिलेक्टिव क्वेश्चन कीजिए जिसमें आपको आसानी मिल सके। और उसके सिलेबस को लेकर आज बात करेंगे हम। Rajasthan university of university of Rajasthan Jaipur syllabus है BA part second year examination 2024, यानी जो 2024 में एग्ज़ाम लगभग 3-4 महीने बाद लगेगी उसका सिलेबस है दोस्तों ये। तो आप बिल्कुल वीडियो तो लास्ट तक देखना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। और जो भी साथी पहली बार वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेवे और बेल आइकन को प्रेस कर लेवे, ताकि जो भी अपडेट्स है और भी क्लासें हैं यहाँ पे सेकंड ईयर की वो आपको प्लेलिस्ट में अलग से बनी हुई है, तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं। सेकंड ईयर की क्लासें भी है इंग्लिश लिटरेचर की, क्योंकि ये चैनल है कि संपूर्ण जो चैनल इंग्लिश लिटरेचर से रिलेटेड है, तो आप इसको ज़रूर देखिएगा दोस्तों। बिल्कुल दोस्तों, ये देखो English literature BA part second year, English literature BA part second year. अब देखो सिलेबस, ये कुछ निर्देश है, the syllabus aims and achieving at the following objects, यानी आपको ये फॉलो करने हैं और आप पढ़ सकते हो उसको। Interpretation and appreciation of selected text from the genre of poetry, drama, prose, standing skill, note making आएगा इसमें, summarising, dialogue writing, understanding text, the specific reference to genre, form and literary terms. उसके अकॉर्डिंग आपको अप्रिशिएशन बनाना, रेफरेंस करना है। और वही दो पेपर इसमें भी होंगे, जैसे फर्स्ट ईयर में दो पेपर होते थे वही दो पेपर सेकंड ईयर में होंगे। तो फर्स्ट पेपर का जो फर्स्ट ईयर में नाम था फर्स्ट पेपर का पोइट्री एंड ड्रामा, और सेकंड ईयर में भी फर्स्ट पेपर का नाम है पोइट्री एंड ड्रामा। ये मैक्सिमम मार्क्स आपके 100 नंबर का होगा दोस्तों। कितने नंबर का? 100 नंबर का होगा मैक्सिमम मार्क्स, मैं आपको बता दूं वही मैक्सिमम मार्क्स 100 नंबर का। और मिनिमम जो पासिंग मार्क्स आपको 36 नंबर, 36 नंबर लाने होंगे। समय होगा 3 घंटे का। फर्स्ट पेपर का नाम पोइट्री एंड ड्रामा दोस्तों। चलिए अब इसमें कुछ देखो ये क्वेश्चन किस प्रकार के आएंगे।
वो आप देख लो कि question number first reference to context with unit A B and C, यानी तीनों यूनिट, इसमें तीन यूनिट दी गई है फर्स्ट पेपर में ए बी सी, उनमें से तीनों में से आपको रेफरेंस जितने भी रिलेटेड टॉपिक है, जितने भी राइटर है, वहाँ से आपको रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट दिए जाएंगे और आठ रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट दिए जाएंगे पहले क्वेश्चन में। कितने दोस्तों? आठ रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट दिए जाएंगे, जिनमें से आपको फोर रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट करने होंगे और प्रत्येक जो क्वेश्चन होगा वो फाइव मार्क्स का होगा। कितने नंबर का? तो चार गुणा पाँच बराबर बीस, यानी जो रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट होंगे वो बीस नंबर के होंगे, आपको ज़रूर ध्यान रखना है दोस्तों। फिर जो अगला क्वेश्चन है सेकंड नंबर का जो क्वेश्चन है दोस्तों, will be compulsory, ये भी करना अनिवार्य है। The student will be required to attempt five questions out of ten, यानी दस क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे पेपर में और उस दस में से आपको पांच क्वेश्चन करने पड़ेंगे। और आंसर कितनी लाइन में देना होगा दोस्तों? फाइव लाइन में, यानी पांच लाइन में। जो फर्स्ट ईयर में जो प्रोसेस था वही सेम इसी में। और each question will carry four marks, यानी प्रत्येक क्वेश्चन कितने नंबर का? चार नंबर का। क्वेश्चन कितने करने पड़ेंगे? पाँच। तो पाँच गुणा चार बराबर बीस, पाँच गुणा चार बराबर बीस नंबर, तो बीस नंबर के आपके ये पांच लाइन्स वाले क्वेश्चन होंगे दोस्तों। अब देखो तीसरा जो क्वेश्चन है दोस्तों इसी टाइप का, ऐसे टाइप का है जो बीस मार्क्स का होगा प्रत्येक, यानी तीन क्वेश्चन आपको करने पड़ेंगे और प्रत्येक बीस नंबर का है तो साठ क्वेश्चन तो साठ नंबर के और चालीस नंबर के वो तो बीस, बीस नंबर के, तो सौ नंबर का आपका पेपर हो चुका है दोस्तों। बिल्कुल। अब देखो सेक्शन ए के अंदर कौन कौन से आपके पोइट है, कौन कौन से राइटर है, वो सब चीज़ें आएगी। अब देखो थॉमस ग्रे की है दोस्तों एलिजी, थॉमस ग्रे की एलिजी है दोस्तों, elegy written in a country churchyard, बिल्कुल मैंने पूरी करवा रखी है। चैनल पर आप प्लेलिस्ट में BA 2nd Year की प्ले, प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ जरूर देखिएगा, वहाँ पूरी करवा रखी है दोस्तों मैंने। विलियम ब्लेक की है दो पोइम है, लंदन और टाइगर, बिल्कुल दोस्तों ये भी मैंने पूरी करवा रखी है। और विलियम वर्ड्सवर्थ की है the words is too much with us, ये भी मैंने करवा रखी है दोस्तों। बिल्कुल आप चैनल प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ देखिएगा। एस टी कॉलरिज की है दोस्तों solitary reaper, sorry William Wordsworth की है दो पोइम, दो सोनेट है दोस्तों, the world is too much with us और सोलेटरी रीपर। और मैं बात करूँ एस टी कॉलरिज का है the ancient mariner, George Gordon Brown की है दोस्तों there is pleasure in the pathless woods, P B Shelley की है दोस्तों ode to the west wind और जॉन कीट की है दोस्तों टू ऑटोमन। ये सेक्शन ए के अंदर है, आप पढ़ सकते हो। जसबीर जैन की जो मैकमिलन पब्लिकेशन की जो बुक आती है उसमें इनका टेक्स्ट मिल जाएगा, कलेक्शन मिल जाएगा इन सभी पॉइंट्स का। अब देखो सेक्शन बी के अंदर दोस्तों क्या है, सेक्शन बी के अंदर देखो, सेक्शन बी के अंदर दोस्तों ये सेक्शन बी है निजिम इंडियन राइटर्स है दोस्तों। निजिम इजिकल की है enterprise night of the scorpion. Kamala Das की है दोस्तों my grandmother's house and the looking glass, यानी दो है इनमें, निजिम इजिकल की दो है एंटरप्राइज और night of the scorpion. Kamala Das की दोस्तों my grandmother's house and the looking glass. Arun Kolatkar की है दोस्तों an old woman the bus और चैतन्य, ये किसका है? अरुण कोलतकर का। ए के रामानुजन का है दोस्तों of mothers among other things और ओबेटरी और ए रिवर, ये ए के रामानुजन का है दोस्तों। अब है गिरवी पटेल का है देखो ऑन किलिंग ट्री और सर्वेंट्स, ये किसका है दोस्तों? गिरवी पटेल का। ठीक है दोस्तों, अब चलिए हम सेक्शन सी के अंदर, सेक्शन सी के अंदर देखो दोस्तों इब्सन का है ए डोले हाउस, टैगोर का है दोस्तों पोस्ट ऑफिस। ये अच्छी चीज़ें पढ़ना और इनसे आप पढ़ सकते हो, रेफरेंस बुक है ये, इब्सन की अलग अलग से बुक्स आती है। ये मैपल प्रेस की है, ये हेस्पराइड्स प्रेस की ये बुक्स है, इसके माध्यम से आप इनको पढ़ सकते हो। A doll's house, the post office, Ibsen और टैगोर का सेक्शन सी के अंदर। ठीक है दोस्तों, ये पेपर फर्स्ट हो गया। और पेपर सेकंड की बात करें दोस्तों, सेम वही प्रोसेस पेपर सेकंड के अंदर भी जो फर्स्ट ईयर में था हमारे पास, बिल्कुल। पेपर सेकंड का नाम है दोस्तों the prose and fiction, prose and fiction, यानी ये भी मैक्सिमम मार्क्स सौ नंबर का, मिनिमम पासिंग मार्क्स थर्टी सिक्स और तीन घंटे का पेपर होगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, वही क्वेश्चन आपको सेम जो फर्स्ट ईयर में चल रहा था कि question number first reference to context from unit A only, only A unit से, जो ए यूनिट के अंदर जो राइटर है वहाँ से आपको रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट आएंगे, यानी आठ दिए होंगे, चार आपको करने होंगे, प्रत्येक पाँच नंबर का होगा तो बीस नंबर का ये हो गया। और question number two will be also be compulsory, ये भी सेम वही दस क्वेश्चन आपको देंगे, पाँच क्वेश्चन आपको करने पड़ेंगे और प्रत्येक क्वेश्चन चार नंबर का होगा, तो ऐसे बीस नंबर का ये क्वेश्चन होगा। पांच लाइंस में इसके आंसर देने हैं। तीस, तीन जो क्वेश्चन है वो बीस बीस नंबर के बड़े क्वेश्चन आएंगे ऐसे टाइप के। ठीक है दोस्तों, अब देखो सेक्शन ए के अंदर देखो हम क्या क्या है। सेक्शन ए के अंदर देखो एस राधाकृष्णन, पहला है S Radhakrishnan the Gandhian outlook, फिर है आर के नारायण का a bookish topic, J B Priestley का है दोस्तों making writing simple, Virginia Woolf की है how should one read a book. ठीक है दोस्तों, और लियो टॉलस्टॉय की है थ्री क्वेश्चंस, पार्ल एस बर्ग की है the refuge, are के नारायण की है दोस्तों under the banyan tree, Alice Walker की है I am blue. ये सेक्शन ए के अंदर, और इन्हीं में से आपके आठ जो चार रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट आएंगे वो आपको करने होंगे। ठीक है दोस्तों, आप बुक पढ़ सकते हो, देखो an anthology of English essays R P Singh की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस, ये पढ़ सकते हो आप। और एक ये वाली बुक पढ़ सकते हो इसके माध्यम से। बिल्कुल ये ऑथेंटिक बुक है, राजस्थान यूनिवर्सिटी द्वारा मान्यता प्राप्त। ठीक है दोस्तों, सेक्शन बी की मैं बात करूं, चमन नहल का जो आज़ादी है वो नोवेल आपको पढ़ना है। विलियम गोल्डिंग का जो लॉर्ड ऑफ द फाइल्स है ये आपको सेक्शन बी के अंदर देखने को मिलेगा। ठीक है दोस्तों, अब देखो सेक्शन सी की मैं बात करूं दोस्तों, सेक्शन सी के अंदर इसमें आएगा नोट मेकिंग आएगा, समराइजिंग आएगा और थीम राइटिंग आएगा। ये तीन टॉपिक आएंगे सेक्शन सी के अंदर, note making, summarising, theme writing. बिल्कुल ये आपके सेक्शन सी पेपर सेकंड और फर्स्ट की हमने बात की, BA 2nd Year का इंग्लिश लिटरेचर का सिलेबस था। दोस्तों अपने साथियों के साथ शेयर कीजिएगा। सिलेबस में कुछ बदलाव है पिछले से, जो आपकी बात सिलेबस है उसमें कुछ बदलाव है, तो आप ज़रूर वीडियो देखिएगा और साथियों के साथ शेयर कीजिएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।